हाय दोस्तों, आज के वीडियो में हम कंपेयर करने वाला है यूनिसॉक की तरफ से आने वाला UniSoc Tiger T616 के साथ मीडियाटेक की तरफ से आने वाला MediaTek Helio G88 का, और देखते हैं इन दोनों प्रोसेसर में कौन सा प्रोसेसर बेटर निकल के आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। शुरुआत करते हैं Launch Date से। UniSoc T616 announce हुआ है सितंबर 2021 को, 2021 का सितंबर महीने पे, जहां पर MediaTek Helio G88 launch हुआ है 15 जुलाई 2021 को। तो Launch Date के हिसाब से स्लाइटली लेटेस्ट प्रोसेसर है UniSoc T616। अब आते हैं CPU Fabrication Process पे। दोनों ही प्रोसेसर 12 नैनोमीटर Fabrication Process के ऊपर आया है, और ये चीज़ तो हम लोगों को पता ही है कि Fabrication Process जितना कम होगा प्रोसेसर उतना एनर्जी एफिशिएंट होता है, हीट उतना कम होता है और परफॉर्मेंस बढ़िया निकाल के देता है। तो इस मामले में दोनों प्रोसेसर पे हल्का फुल्का बैटरी ड्रेनिंग इशू, हल्का फुल्का हीटिंग इशू देखने के लिए मिल सकता है। अब आते हैं CPU Architecture and Cores पे। दोनों ही प्रोसेसर 64 बिट ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, यानी कि टास्क डिस्ट्रीब्यूशन और मल्टीटास्किंग के लिए दोनों प्रोसेसर पे 8-8 कोर दिया गया है। अब आते हैं CPU Clock Speed पे। दोनों ही प्रोसेसर के साथ हम लोगों को टू is to six का बिग लिटिल अप्रोच देखने के लिए मिलता है, और दोनों प्रोसेसर पे ही कोर डिस्ट्रीब्यूशन और CPU Clock Speed बिल्कुल सेम है। दोनों ही प्रोसेसर पे प्राइमरी दो कोर देखने के लिए मिलता है, कोर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव के ऊपर जो कि क्लॉक किया गया है टू पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर, और बाकी का जो छः एफिशिएंट कोर वो देखने के लिए मिलता है कोर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के ऊपर जो कि क्लॉक किया गया है वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर। तो CPU Clock Speed के मामले में दोनों प्रोसेसर बिल्कुल एक जैसा ही है। अब आते हैं Graphics Processing Unit पे। UniSoc T616 पे हम लोगों को देखने के लिए मिलता है ARM Mali G fifty seven M C one G P U, जो कि एक सिंगल कोर जी पी यू है और जिसको बनाया गया है सेवन नैनोमीटर के ऊपर और जिसको क्लॉक किया गया है सेवन फिफ्टी मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर। जहां पर MediaTek Helio G88 की बात करेंगे तो यहां पर देखने के लिए मिलता है ARM Mali G fifty two M C two G P U, जो कि एक डुअल कोर जी पी यू है और जिसको बनाया गया है ट्वेल्व नैनोमीटर के ऊपर और जिसको क्लॉक किया गया है थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर, एक हज़ार मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर। सेंचुरियन मार्क पे UniSoc T616 को देखने के लिए मिला है 97 से लेकर 99 पॉइंट्स अप्रॉक्सीमेटली, जहां पर MediaTek Helio G88 को देखने के लिए मिला है 81.6 पॉइंट्स। तो जीपीयू के मामले में अच्छा खासा डिफरेंस है दोनों प्रोसेसर में। ARM Mali G fifty seven G P U देखने के लिए मिला है MediaTek Helio G96 पे, तो ये अच्छा खासा पावरफुल जीपीयू है। तो जीपीयू के मामले में बेटर प्रोसेसर है UniSoc T616। अब आते हैं Camera Support पे। UniSoc T616 पे हम लोगों को डुअल कैमरा में sixteen plus sixteen megapixel, single camera में अप टू 32 मेगापिक्सल तक का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है, और 32 मेगापिक्सल अगर कैमरा यूज़ किया जाता है तो ZSL का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। ZSL मतलब होता है जीरो शटर लैग। और मैक्सिमम कैमरा यहाँ पर जो यूज़ किया जा सकता है वो है 64 मेगापिक्सल तक। MediaTek Helio G88 की बात करेंगे तो यहाँ पर डुअल कैमरा में 16 प्लस 16 मेगापिक्सल और सिंगल कैमरा में 64 मेगापिक्सल तक का सपोर्ट दिया गया है। तो Camera Support के मामले में ऑलमोस्ट दोनों प्रोसेसर बिल्कुल एक जैसा ही है। अब आते हैं Video Capture Resolution पे। दोनों ही प्रोसेसर पे मामला बिल्कुल सेम है। दोनों ही प्रोसेसर के साथ टू के Video up to thirty F P S तक, full H D ten eighty P video up to sixty F P S और H D seven twenty P video up to one twenty F P S तक का रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। अब आते हैं Modem Support पे। दोनों ही प्रोसेसर में हम लोगों को इंटीग्रेटेड फोर जी Modem का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है, जहां पर UniSoc T616 पे डाउनलोडिंग स्पीड मैक्सिमम मिलता है अप टू तीन सौ एम बी पी एस तक और अपलोडिंग स्पीड मैक्सिमम देखने के लिए मिलता है up to hundred M B P S तक। MediaTek Helio G88 की बात करेंगे तो यहाँ पर डाउनलोडिंग स्पीड मैक्सिमम देखने के लिए मिलता है अप टू तीन सौ एम बी पी एस तक और डाउनलिंक के लिए यहाँ पर कैट सेवन Modem यूज़ किया गया है। अपलोड स्पीड की बात करेंगे तो यहाँ पर अप टू डेढ़ सौ एम बी पी एस तक का अपलोडिंग स्पीड देखने के लिए मिलता है और अपलिंक के लिए जो Modem यूज़ किया गया है वो है कैट थर्टीन Modem. तो यहाँ पर Modem Support के मामले में स्लाइटली बेटर है MediaTek Helio G88। अब आते हैं Display Support पे। दोनों ही प्रोसेसर पे on device full H D plus तक का डिस्प्ले का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है और Refresh Rate की बात करेंगे तो दोनों ही प्रोसेसर के साथ मैक्सिमम 90 हर्ट्ज तक का Refresh Rate का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। तो Display Support और Refresh Rate दोनों मामले में दोनों प्रोसेसर बिल्कुल एक जैसा ही है। अब आते हैं RAM Support पे। दोनों ही प्रोसेसर पे maximum L P D D R four X तक का ही रैम का यूज़ किया जा सकता है, जहाँ पर UniSoc T616 पे अगर डुअल चैनल पे L P D D R four X RAM use किया जाता है तो रैम फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम मिलेगा अठारह सौ छियासठ megahertz, one thousand eight hundred and sixty six megahertz और मैक्सिमम रैम यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है एट जी बी तक। जहाँ पर MediaTek Helio G88 की बात करेंगे तो यहाँ पर डुअल चैनल पे L P D D R four X RAM अगर यूज़ किया जाता है तो मैक्सिमम रैम फ्रीक्वेंसी देखने के लिए मिलेगा अठारह सौ मेगाहर्ट्ज़, one thousand eight hundred megahertz और अप टू एट जी बी तक का रैम का यूज़ किया जा सकता है मैक्सिमम। तो RAM Support के मामले में स्लाइटली बेटर है UniSoc T616 क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा रैम फ्रीक्वेंसी देखने के लिए मिलता है। अब आते हैं Storage Support पे। UniSoc T616 पे हम लोगों को E M M C five point one से लेकर U F S two point zero और U F S two point one तक का स्टोरेज का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। जहाँ पर MediaTek Helio G88 की बात करेंगे तो यू एफ एस स्टोरेज का सपोर्ट ही नहीं दिया गया है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ E M M C five point one तक का ही स्टोरेज का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। तो Storage Support के मामले में बेटर है UniSoc T616। अब आते हैं बेंचमार्क स्कोर्स पे। UniSoc T616 को Antutu version 9 पे देखने के लिए मिला है two lakh eighteen thousand seven hundred and ninety six points, दो लाख अठारह हज़ार सात सौ छियानवे पॉइंट। जहाँ पर MediaTek Helio G88 को देखने के लिए मिला है two lakh ten thousand nine hundred and fifty six points, दो लाख दस हज़ार नौ सौ छप्पन पॉइंट्स। तो Antutu के हिसाब से स्लाइटली बेटर है यहाँ पर UniSoc T616। अब आते हैं Geek Bench scores पे। UniSoc T616 को सिंगल कोर पे देखने के लिए मिला है थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी पॉइंट्स और मल्टी कोर पे देखने के लिए मिला है one thousand three hundred and sixty points, तेरह सौ साठ points. MediaTek Helio G88 की बात करेंगे तो इसको भी सिंगल कोर पे देखने के लिए मिला है थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी पॉइंट्स, तीन सौ सत्तर पॉइंट्स और मल्टी कोर पे देखने के लिए मिला है तेरह सौ दस पॉइंट्स, one thousand three hundred and ten points. तो गीक बेंच के हिसाब से एकदम स्लाइटली बेटर है UniSoc T616।
अब आते हैं साइड बाय साइड कंपैरिजन पे, कौन सा प्रोसेसर कौन सा डिपार्टमेंट पे बेटर परफॉर्म किया। शुरुआत करते हैं UniSoc T616 से। ये एक लेटेस्ट प्रोसेसर है, यहाँ पर पावरफुल जीपीयू देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर RAM Support स्लाइटली बेटर है, ज़्यादा रैम फ्रीक्वेंसी देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर Storage Support बेटर है। यहाँ पर UFS 2.1 तक का स्टोरेज का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। MediaTek Helio G88 की बात करेंगे तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ Modem Support स्लाइटली बेटर देखने के लिए मिलता है। तो आज के बैटल का रियल Winner निकल के आता है UniSoc T616। Recent time पे अगर आप देखेंगे तो UniSoc बहुत बढ़िया काम कर रहा है प्रोसेसर के मामले में। अब ये तो हो गया ऑन पेपर स्पेसिफिकेशंस, कौन सा कौन सा फ़ोन पे ये प्रोसेसर हम लोगों को देखने के लिए मिलेगा वही है मुद्दे की बात। UniSoc T616 देखने के लिए मिलेगा Realme C35 पे, जो कि थाईलैंड पे लॉन्च हो चुका है। MediaTek Helio G88 हम लोगों को देखने के लिए मिला है Redmi 10 Prime पे, Infinix Hot 11S पे और Infinix Note 11 पे। और आप लोग बताइए कि कौन सा कौन सा प्रोसेसर के साथ कौन सा कौन सा प्रोसेसर का कंपैरिजन देखना चाहते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। बाय।